दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसे फल के बारे में जिसके सेवन से आपको बालों से जुड़े सभी रोगों को सदा के लिए छूट करा मिल जाएगा साथ ही आगे बविश्य में भी बालों से जुड़े रोग जैसे की बालों का सफेद होना जड़ना गंजापन आदी जो है वो आपको नहीं सताएंगे इसके लिए बस आपको इस फल का सेवन करना है जहां दस्तों उस फल का नाम है सीता फल याने की सरिफा ये एक बहुत ही बड़ा स्वादिष्ट फल है लेकिन लोग इसके बारे में थोड़ा कम ही जानते हैं सीता फल अगस्त से नवंबर के आसपास अथार्थ आसविन से माग मास के बीच में आने वाला फल है अगर आप उसके मोसम में दिन में एक सीता फल का सेवन करते हैं तो ये आपको अनेको बिमारियों से निजात दिलाता है तो चलिए जानते हैं सीता फल खाने से हम किन-किन बिमारियों से निजात पा सकते हैं दोस्तो सिताफल फल ही नहीं बल्कि एक दवा है एक्सपर्ट्स का कहना है कि जो लोग शरीर से दूबले हैं उन्हें सिताफल खाना चाहिए सिताफल खाने से सरीर की दुर्बलता दोस्तों दूर होती है साथ ही मैन पावर भी सिताफल बढ़ाता है सिताफल सरीर की दुर्बलता, ठकान, मांस, पेशा, शीन होने की दशा में खाना बहुत लापकरी होता है सिताफल एक मीठाफल है, इसमें काफी मात्रा में केलोरी होती है ये आसानी से पचने वाला और अलसर एवं ऐसीडीटी में बहुत लापकरी होता है इसमें आयरन और विटामिन C की काफी अच्छी मात्रा होती है इसके अलावा सीता फल कई रोगों में दोस्तों रामबान होता है सीता फल को अगर आप बकरी के दूद के साथ पीस कर बालों में लगाते हैं तो इससे सीर के उड़े हुए जो बाल है दोस्तों वो फिर से उगाते हैं बालों को उगाने के लिए बहुत लबकरी होता है इसमें खुब सारा विटामिन A होता है जो की हमारे बालो और आँखों की तोचा के लिए बहुत लबकरी होता है सिताफल के बीजों को बारिक पीस कर रात को सीर में लगा लें और किसी मोटे कपड़े से सीर को अच्छी तरह बांद कर सो जाते हैं तो सीर में जितने भी जुए होती है वो मर जाती है आप इस बात का ध्यान रखें कि ये जो पैस्ट है ये आपकी आँखों तक न पहुँच पाएं क्यूंकि इससे आँखों में जलन एवं अन्य समस्याएं दोस्तों हो सकती है सीताफल के पतो का रस बालों की जड़ों में अच्छी तरह लगा कर अगर आप मालिश करते हैं तो भी जुए मर जाती है सीताफल के गुदे से बना अगर आप सर्बत पीते हैं तो इससे सरीर की जलन दूर हो जाती है जलन को ठीक करता है और वे लोग जिनका शरीर हर वक्त जलता रहता है गर्म रहता है उन्हें नियमित रूप से दोस्तों सीता फलका सेवन करना चाहिए तो दोस्तों ये था कि आप बालों के लिए सीता फलका कैसे प्रियोग कर सकते हैं अगर आप कोई जानकरी पसंद आई हो तो हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों